ये देखो ये बज़ेट पहला तो बहुत निराश जनक बज़ेट है दूसरा ये अपना सिमासन बचाने के लिए ये बज़ेट किया गया है थीसरा जो खिसानों के लिए हम अपेक्षा कर रहे थे MSP गैरेंटी का और कानूनन उसको कुछ MSP को मजबूत ही मिलेगी और फटलाइजर और दूसरे पेस्टिसाइड इसके लिए कुछ सबसीड़ी भी मिलेगा यह सारी चीजे हमने एक्षपेट किया था वो भी इसमें नहीं है और इतने हाध से रेलवे में हो रहे हैं वो रेलवे में, रेलवे का तो ऐसा हो गया ना इधर का ना उधर का वो finance department जब भी गया, रेलवे डिपार्टमेंट तब से या तो उसको ठीक डंग से पैसे मिल रहे या भरतिया नहीं हो रहे उसके बारे में कुछ जकर नहीं किया हुनों ने कर सकते थे कि हम इतने नौकरिया खाली है उसको ठीक करके सिगनल वाला हों दो आटेंड करने वाले हों दो और जितने भी पॉलिस सेक्रिटी होना वो हों दो यह जो अवश्यक चीज़े रेलवे में करने थी वो भी उन्होंने नहीं किया और पट्री सुधारना रेल पट्री सुधारना और बाकी के जो पैसेंजर की सेफटी के लिए कुछ करना था वो भी इन्होंने ज्यादा पैसे रख के कुछ नहीं किया और बहुत दिन से मैं खुदी कोशिश कर रहा हूं जो पहले के स्टीम्स थे खास करके जो बोगी फैक्री हम करनाटक में बनाए थे उसको एक्सपांड करने का था तो अब दस साल से वो एक्सपांड करने के लिए कुछ पैसे नहीं दे रहे हैं और बहुत से जो नए स्कीम पहले गवर्मेंट दी थी और जो रेलवे लाइन नहीं दिये थे वो भी इसमें नहीं है तो रेलवे बजेट भी इतना कमजोर बनाया है शाहर उसी लिए तो वो फैनास देपार्टमेंट में मर्ज करके उसको और्फन कर दिया है